हे एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आप लोगों के लिए हेल्दी हेल्दी recipe लेके आई हूँ। सर्दियों का सीज़न आ चुका है। आप लोगों में से बहुत लोग ये पत्ते देख के समझ चुके होंगे कि ये किस चीज़ के पत्ते हैं, लेकिन जो नहीं समझ पाए हैं उनको मैं बता दूँ कि ये हैं मूली के पत्ते। एक्चुअली मैं बाज़ार गई थी सब्जियाँ लेने के लिए, तो मैंने मूली भी ख़रीदी थी सैलेड के लिए। अब सैलेड में मूली तो काम आ गई, लेकिन पत्ते बच गए थे। अब हम औरतों की ये सबसे बड़ी कमी है कि हम चीज़ें फेंकते नहीं हैं। तो अब इसकी हम एक हेल्दी सी recipe बनाएंगे। और साथ में मैंने लिया है मेथी का पूरा बंच। तो इसको हम अच्छे तरीके से साफ़ कर लेंगे, काट लेंगे और धो लेंगे। मूली के पत्ते मैंने बारीक बारीक काट के अच्छे तरीके से पानी में चार पांच बार वॉश कर लिए हैं, क्योंकि उसमें मिट्टी होती है। इस वजह से मैंने उनको अच्छे तरीके से बॉईल किया है। कढ़ाई ली है मैंने साइड में, जिसमें मैं पानी डाल के उसे बॉईल करूँगी, पानी को गर्म करूँगी और मूली के पत्ते इस पानी में हम डालेंगे और 80 से 90 परसेंट तक हम इन्हें पकाएंगे, क्योंकि मूली के पत्तों की जो स्टेम होती है, जो डंठल होते हैं, वो हार्ड होते हैं, उन्हें पकने में टाइम लगता है, इसलिए हम साइड में इसे अच्छे तरीके से हम पकाएंगे। जल्दी पकाने के लिए और गैस की बचत करने के लिए हम इसे ढक के पकाएंगे ताकि ये जल्दी से पक जाए। और ये हमारे मूली के पत्ते जो हैं ये पक चुके हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि 80 से 90 परसेंट हमें इन्हें पकाना है और पकाने के बाद में इनका पानी हमें अलग कर लेना है और पत्ते हमारे हम अलग कर लेंगे। इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, इस पानी से हम आटा लगाएंगे रोटियों के लिए। साइड में हम एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और इसमें हम हींग और जीरे का तड़का लगाएंगे। हींग और जीरा हमने डाल दिया है, इसे हम अब चटकने देंगे। जब ये चटक जाएगा तो उसके बाद में हम इसके अंदर ऐड करेंगे प्याज और हरी मिर्च। इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। प्याज हमारे फ्राई हो रहे हैं। साइड में मैंने लहसुन को मोटा मोटा करके कूट दिया है। इसमें मैं मसाले ऐड करूंगी, वही रेगुलर मसाले हैं हमारे, ज़्यादा मैं कुछ अलग करती नहीं हूँ, बहुत ही सिंपल खाना बनाती हूँ। इसमें मैंने हल्दी, धनिया पाउडर, नमक और लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। साथ में मैं इसमें हल्का सा पानी ऐड करूँगी।
पानी डालने के बाद में हम स्पून की हेल्प से सभी मसालों को मिक्स कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं हमारे जो प्याज और हरी मिर्च थे वो पूरे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, थोड़े क्रिस्पी हो चुके हैं। जो हमने मसाले मिक्स किए थे वो हम इसमें ऐड करेंगे और पकने का वेट करेंगे। जब तक हमारे मसाले पकेंगे नहीं तब तक हम बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे ताकि हमारे मसाले चिपके नहीं। जब मसाले कढ़ाई के तले पे लग जाते हैं तो सब्ज़ी में एक अजीब सी स्मेल आती है। तो हमारे मसाले जो हैं यहाँ पे पक के रेडी हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने मेथी के पत्ते थे वो हमने वॉश करके साइड में रखे हुए थे, काट लिए थे उन्हें अच्छे तरीके से, वो सब हम इसके अंदर मिक्स कर देंगे। मेथी खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। आपके बालों को मजबूती मिलती है, डायबिटीज़ से बचाता है, आपका हार्ट हेल्दी रखता है, आपका स्टमक हेल्दी रखता है और भी अनेक फ़ायदे हैं जिन्हें अगर मैं गिनाने बैठूंगी तो वीडियो ये कम पड़ जाएगा। जितने भी मेथी के पत्ते मैंने काट के और वॉश करके रखे थे वो सब मैंने कढ़ाई में डाल दिए हैं और मसाले में अच्छे तरीके से मिक्स कर दिए हैं। आप कढ़ाई में देख सकते हैं हल्का हल्का आपको पानी नज़र आ रहा होगा। मेथी में अपना खुद का पानी होता है जो कि ये मेथी अपना पानी रिलीज़ कर रही है। अब इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए हम साइड में एक टमाटर काट के इसके अंदर डालेंगे। टमाटर हमने काट के इसके अंदर डाल दिया है। मेथी ने अपना पानी जो है वो रिलीज़ कर दिया है। अब इस पॉइंट पे हम इसे ढक के दो मिनट के लिए, सिर्फ दो मिनट के लिए हम इसे पकाएंगे क्योंकि मेथी पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लेती। अब ये पक के तैयार हो चुकी है। अब आप देख सकते हैं हमारी मेथी और टमाटर दोनों पक गए हैं। जो मूली के पत्ते हमने पका के बॉईल करके रखे हुए थे वो अब हम इस पॉइंट पे डाल देंगे और इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। जो मेथी ने पानी अपना रिलीज़ किया था, साथ ही में हमने टमाटर भी ऐड किए थे। टमाटर में भी पानी होता है तो इस वजह से अभी भी हमें कढ़ाई में पानी नज़र आ रहा है थोड़ा-थोड़ा, जो कि हमें मूली के पत्तों को पकने के लिए हेल्प करेगा। जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही आप लोगों को बता दिया था कि मूली के पत्तों को हमें 80 से 90 परसेंट तक ही पकाना है। तो अब हम कुछ नहीं करेंगे। जो मूली के पत्ते हमने कढ़ाई में डाले थे उन्हें हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और ढक के अच्छे तरीके से इसे पकाएंगे सिर्फ दो मिनट के लिए। तो जी हमारी सब्ज़ी हो चुकी है एकदम तैयार। इसका जितना भी पानी था वो भी सूख चुका है। इसमें हमने बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया है। बस हमने मसाले जब तैयार किए थे, मिक्स किए थे, उस टाइम पे हमने हल्का सा पानी ऐड किया था। ये सब्ज़ी आप lunch dinner कभी भी बना के खा सकते हैं। हस्बैंड के टिफ़िन में दीजिए, बच्चों के टिफ़िन में दीजिए, ये बिल्कुल हेल्दी है। मेरी थाली लग चुकी है, अब मैं चली खाना खाने। आज की recipe आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।